जय हिंद, EDUPRAETER के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लोग कर रहे हैं class 6 का साइंस का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है fibre to fabric. इस चैप्टर के अगर माइंड, माइंड मैप, नोट्स या सोल्यूशन आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक दिया हुआ है Telegram पर जो है, उसको एक बार चेक कर लीजिएगा। तो फैब्रिक क्या होता है? फैब्रिक क्या होता है? फैब्रिक होता है क्लॉथ, कपड़ा, ठीक। अब कपड़ा किससे बनता है? धागे से बनता है, ठीक। फैब्रिक, फैब्रिक किससे बन रहा है? यार्न से। यार्न किससे बन रहा है? Fibre से, ठीक। ये पूरी चीज़ है। फैब्रिक क्या है? कपड़ा है। यार्न क्या है? धागा है। और Fibre क्या है? धागे से भी छोटा धागा है, ठीक है। अब इस चैप्टर में हम लोग बेसिकली पढ़ रहे हैं कि Fibre जो है उससे कैसे हम लोग यार्न बनाते हैं और फिर यार्न से कैसे हम लोग फैब्रिक बनाते हैं, ठीक। तो जो आपका Fibre है वो दो टाइप्स के हैं, टाइप्स ऑफ Fibre. कितने टाइप के हैं? दो टाइप के। कौन कौन से? पहले है आपका नेचुरल और दूसरा है सिंथेटिक, ठीक। अब नेचुरल में कौन से Fibre आते हैं? नेचुरल में वो Fibre आते हैं जो हमको प्लांट या एनिमल देते हैं। प्लांट और एनिमल, ठीक। एग्जाम्पल में क्या हो गया? जैसे प्लांट के एग्जाम्पल में आएगा आपका कॉटन, जूट और फ्लैक्स। इसी तरह आपका एनिमल में क्या आएगा? सिल्क और वूल एट्सेट्रा, ठीक। तो ये सब क्या एग्जाम्पल हैं? ये सब नेचुरल Fibre के एग्जाम्पल हैं। अब कॉटन हम लोग को कॉटन प्लांट देता है, जूट जूट प्लांट देता है और फ्लैक्स फ्लैक्स प्लांट देता है। सिल्क हम लोग को सिल्क वॉर्म देता है वूल हम लोग को कई एनिमल देते हैं, जैसे गोट हो गया, रैबिट, ठीक, शीप, कैमल एट्सेट्रा। ठीक, तो ये सब एग्जाम्पल हैं नेचुरल Fibre. नेचुरल Fibre क्या होता है उसके बारे में हम लोग पढ़ लिया। अब सिंथेटिक क्या होता है? Synthetic nor plant nor animal, जो नेचुरल अकरिंग नहीं होता है, जो हम लोग नेचर में नहीं पाते हैं। अब जो नेचर में हम लोग नहीं पाएंगे वो सिंपल सा है, उसको हम लोग खुद से बनाएंगे। तो इसको और क्या कहा जाता है? मैन मेड Fibre. ठीक, इसके एग्जाम्पल पॉलिएस्टर, नाइलॉन और एक्रिलिक। अब नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग का कि प्लांट Fibre जो हैं, जो प्लांट Fibre हैं उसको हम लोग प्लांट से कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं। ठीक, तो पहला हम लोग का है कॉटन के बारे में। अब कॉटन हम लोग को कॉटन प्लांट देता है। कौन देता है? Cotton plant. कॉटन प्लांट को ग्रो कराने के लिए कुछ कंडीशन है, कुछ फेवरेबल कंडीशन चाहता है वो। तो वो सब क्या है देखिए, पहला तो आपके पास होना चाहिए ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल क्या है? एक तरह का सॉइल है, टाइप ऑफ सॉइल। ठीक, और दूसरा क्लाइमेट जो है वो गर्म होना चाहिए, वार्म होना चाहिए। ठीक, तो ये दो कंडीशन है आपकी किसके लिए? कॉटन प्लांट के लिए। अब कॉटन प्लांट से हम लोग कॉटन कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं वो देखते हैं। ठीक, अब कॉटन प्लांट में फ्रूट लगते हैं। ठीक है, बियर्स फ्रूट। अब इस फ्रूट, ये जब फ्रूट मैच्योर होता है तो मैच्योर होने के बाद ये फट के खुल जाता है। ठीक है, क्या होता है? मैच्योर होता है, मैच्योर होने के बाद ये खुल जाता है, जस्ट ओपन। अब खुलने के बाद इसमें हम लोग को क्या मिलता है? इसमें हम लोग को मिलता है सीड कवर्ड बाय कॉटन, ठीक, सीड मिलता है जो कवर होता है कॉटन से, कुछ इस तरह का दिखता है। जैसे ये आपका मान लीजिए सीड है, तो ये कॉटन इसके ऐसे चारों तरफ लगा रहता है, ठीक है। अब जो फ्रूट ये कॉटन प्लांट बियर करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? कॉटन बॉल, ठीक। अब दूसरा हम लोग का क्या है कि ये जो कवर्ड सीड है, सीड है उसमें हम लोग कॉटन और सीड को अलग करते हैं, ठीक। अब अलग करने के लिए हम लोग के पास दो तरीका है। पहला, या बाई हैंड करें आप, उसको हाथ से करें, या बाई कॉम्बिंग। ये दो तरीका हम लोग के पास है सीड से कॉटन को अलग करने का। इन्हीं दोनों तरीकों को हम लोग क्या कहते हैं? गिनिंग, ठीक। ये दो जो प्रोसेस हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? गिनिंग। सीड को अलग करना कॉटन Fibre से क्या कहलाता है? गिनिंग। और उसको गिनिंग दो तरह से हो सकते हैं, एक आपका बाई हैंड है, हाथ से, या बाई कॉम्बिंग से, ठीक। अब जो कॉटन बॉल्स होते हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये, कॉटन बॉल्स का साइज़, साइज़ एक लेमन के बराबर होता है, equal to a size of lemon. अब दूसरा हम लोग का किसके बारे में है? दूसरा है हम लोग का जूट प्लांट के बारे में। जूट प्लांट, जूट Fibre. अब जो जूट Fibre है हम लोग का, वो हम लोग को जूट प्लांट से मिलता है। और जूट प्लांट की भी कुछ कंडीशन है ग्रो करने के लिए। पहला तो इसको कल्टीवेटेड इन रेनी सीज़न। पहला कंडीशन क्या है, इसको रेनी सीज़न के टाइम कल्टीवेट किया जाता है, मतलब लगाया जाता है। और हार्वेस्ट कब करते हैं? हार्वेस्ट करते हैं जब ये फ्लावरिंग स्टेज में रहता है, ठीक। अब जब ये फ्लावरिंग स्टेज में रहता है जूट का प्लांट, तो इसको हम लोग हार्वेस्ट करते हैं। हार्वेस्ट करने के बाद इसके प्लांट में जो स्टेम रहता है उस स्टेम को पानी में डाल देते हैं कुछ दिन के लिए, ठीक।
वाटर में डाल देते हैं। अब पानी में डालने के बाद कुछ दिन तक इसको छोड़ देते हैं। कुछ दिन बाद इसका जो स्टेम है वो रॉट कर जाता है, मतलब सड़ जाता है। और रॉट करने के बाद इसके जो फाइबर्स होते हैं वो बाहर आने लगते हैं और फिर उन फाइबर्स को हम लोग हाथ से सेपरेट कर लेते हैं। ठीक है, ठीक, क्या किया हम लोग ने, पहले जब फ्लावरिंग स्टेज में प्लांट गया तो उसको हार्वेस्ट किया, उसके स्टेम को निकाला, ठीक, उसको पानी में डाला। अब पानी में डालने के बाद वो रॉट कर जाता है, सड़ जाता है स्टेम। सड़ने के बाद उससे फाइबर्स जो हैं वो बाहर आने लगते हैं और फिर फाइबर्स को हाथ से अलग कर ले कर लिया जाता है। ठीक है, तो stem of jute plant is kept into water for some days till its stem rots and fiber comes forth, मतलब आगे आ जाते हैं। And then fiber are separated by hand. ठीक, ये हो गया आपका जूट प्लांट और जूट Fibre के बारे में। अब नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का है कि जब हम लोग को Fibre मिल जाता है तो उसको थ्रेड में, मतलब यार्न में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए हम लोग के पास प्रोसेस होता है, उसको कहा जाता है स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या प्रोसेस है? स्पिनिंग प्रोसेस है, process in which fibre are turn into yarn. A process in which fiber are turned into yarn. अब इसको किया कैसे जाता है, हम लोग पहले Fibre लेते हैं, ठीक, और फिर दो Fibre या दो से ज़्यादा Fibre को पकड़ के उसको ट्विस्ट करके, मतलब ऐसे गोल गोल घुमा के उसको एक थ्रेड में, सिंगल थ्रेड में बना देते हैं। जैसे अब मान लीजिए आपका ये Fibre है एक, ये आपका दूसरा Fibre आया, ये आपका तीसरा Fibre आया, ये चौथा आया, ये पांचवा आया, ठीक। तो ये ये जो सिंगल चीज़ है, ये जो है, ये क्या है? ये है आपका Fibre और ये क्या है? यार्न, ठीक। अब अगर हम एक एक Fibre को अलग करें तो हम लोग के पास आखिरी में क्या बचेगा? एक सिंगल Fibre, ठीक। तो यार्न कैसे बनता है हम लोग का? यार्न बनता है Fibre से। तो इसी तरह किया जाता है, Fibre को लेते हैं, उसको ट्विस्ट करते हैं, फिर उसको यार्न में बदल देते हैं। बदल क्या देते हैं, वो ट्विस्ट करने के बाद जब एक में ढेर सारे Fibre मिल जाते हैं तो वो यार्न में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। अब यार्न बनाने के लिए, मतलब स्पिनिंग प्रोसेस के लिए हम लोग डिवाइस यूज़ करते हैं। डिवाइसेस, दो डिवाइस NCERT में दिया है। पहला तो है आपका टकली और दूसरा है चरखा, ठीक। ये दो आपका NCERT में डिवाइसेस दिए गए हैं। अब चलिए अब हम लोग देखते हैं कि हम लोग को यार्न मिल गया। अब उसके बाद उस यार्न को हम लोग कपड़े में, मतलब फैब्रिक में कैसे बदलते हैं, ठीक। यार्न इनटू Fabric. अब फैब्रिक को, मतलब यार्न को फैब्रिक में बदलने के लिए हमारे पास दो प्रोसेस हैं। पहला तो है आपके पास निटिंग, सॉरी, और दूसरा क्या है, वीविंग। ये दो प्रोसेस हैं हम लोग के पास यार्न को फैब्रिक में बदलने के लिए। अब दोनों में अंतर क्या है? वीविंग में आप दो यार्न को लेते हैं, टू सेट ऑफ यार्न, और निटिंग में आप बस एक सिंगल यार्न लेते हैं। अब वीविंग में क्या करते हैं हम लोग कि दो यार्न को लेके उसको फैब्रिक में बना देते हैं, उन दोनों को साथ लाते हैं और वो फैब्रिक बन जाता है। और सिंगल यार्न में क्या करते हैं कि एक सिंगल यार्न को लेते हैं, निटिंग में क्या करते हैं, एक सिंगल यार्न लेते हैं और फिर उसको फैब्रिक में निट कर देते हैं, ठीक। निटिंग आप लोग जानते होंगे, वो स्वेटर बुना जाता है, उसी को निटिंग कहा जाता है, ठीक। अब वीविंग आपका किस पे होता है? वीविंग के लिए डिवाइस है जिसको कहा जाता है लूम।
अब लूम जो है आपका वो बाई हैंड ऑपरेटेड भी होता है या बाई पावर ऑपरेटेड, मतलब बाई मशीन से, ठीक है। अब कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो NCERT में दिया गया है, जो फैक्चुअल पॉइंट्स हैं वो बता देते हैं। तो पहला है आपका 1965 में, सॉरी 1956 में क्या हुआ था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या इंट्रोड्यूस की थी, Khadi, Khadi and village industrial commission, Khadi and village industrial commission, ठीक। दूसरा पॉइंट है हम लोग का, गांधी जी ने, गांधी जी ने क्या किया था, इंडिपेंडेंस मूवमेंट के टाइम उन्होंने लोगों से कहा था कि जो आप लोग कपड़े पहन रहे हैं उसका ध्यान रखिए कि वो ब्रिटिश, मतलब ब्रिटेन से वो कपड़े ना रहें, जो अपने यहाँ के हैं, जो इंडिया में होम स्पन किए जाते हैं, जो घर के लोग बनाते हैं, ठीक, उसको पहने, होम स्पन फैब्रिक का यूज़ करें और ब्रिटिश या ब्रिटेन से जो कपड़े आ रहे हैं उसको क्या करें, बैन करें या उसको ना यूज़ करें, उसको बॉयकॉट करें, ठीक। अब तीसरा पॉइंट हम लोग का है एंशिएंट टाइम के बारे में। एंशिएंट टाइम में क्या होता था कि कपड़े तो यूज़ होते नहीं थे, तो उसकी जगह लोग क्या करते थे, उसकी जगह लोग अपने आप को पत्तियों या जानवरों की स्किन से खुद को ढकते थे, ठीक। और फिर उसके कुछ देर बाद, मतलब जब लोग समझे कि फैब्रिक क्या, Fibre क्या होता है, तो अर्ली इंडिया में गंगा रीजन के पास कॉटन को उगाया जाने लगा और कॉटन को ग्रो किया करने, ग्रो किया जाने लगा। और उसी के साथ साथ एंशिएंट इजिप्ट में कॉटन को और फ्लैक्स को वहाँ पे एक नदी है नील नदी, उसके बगल में ग्रो किया गया, ठीक। अब फिर उस समय भी लोग उस कपड़े को स्टिच नहीं करते थे, मतलब उसको स्टिच नहीं किया जाता था, उसको बुना नहीं जाता था। लोग बस Fibre को नॉर्मली अपने बॉडी के चारों तरफ बांध के चलते थे। फिर जब नीडल का, सुई का इन्वेंशन हुआ तो लोगों ने फैब्रिक को स्टिच करके उसको क्लॉथ में बनाने लगा। ठीक, तो ऐसे आपका इन्वेंशन हुआ था क्लॉथ के बारे में। आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही। Thank you.